ओम शांति और नमस्ते आप सब श्रोताओं को, आपको स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है seek the soul the truth lies within और उसका लिंक दिया गया है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ पर आप जा कर के देख सकते हैं दूसरे डिफरेंट प्लेलिस्ट जहाँ पर कि आपको दिखाई देगा डिप्रेशन के बारे में टॉपिक्स, आपको रिलेशनशिप्स के बारे में, आपको ब्रेकअप्स के बारे में, डाइट के बारे में, खान पान, सोने की कला और साथ ही साथ योगासन, चेयर के ऊपर एक्सरसाइज कैसे करते हैं, सारी चीज़ें दी गई हैं नीचे के नीचे। तो आप जा कर के चेक करें उस प्लेलिस्ट में क्या क्या दिया है। और अब आगे बढ़ते हैं दो सौ छत्तीसवें दिन के ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा कहते क्या है, चाहते क्या है हमसे, हमारे भले के लिए। देखें बाबा कहते क्या है। बाबा कहते हैं पुराने संस्कारों व विघ्नों से मुक्ति प्राप्त करने वाले। पुराने संस्कार मतलब पुरानी जो आदतें हमें पड़ी हुई हैं, बोलते हैं ना मेरे अंदर ये बड़ी बुरी आदत है, ये अगर छूट जाए तो मैं सुखी बन जाऊँ या शांत हो जाऊँ। तो पुराने संस्कारों व विघ्नों, और विघ्न कब आते हैं? हमारे संस्कारों के कारण विघ्न आते हैं, अवगुणों के कारण विघ्न आते हैं। बोलना नहीं चाहते थे लेकिन गलत बोल दिया, अवगुण। मधुरता से बोलना था लेकिन थोड़ा सा अहंकार से बोल दिया, अवगुण। विघ्न क्या आया? वो आत्मा के साथ में संबंध बिगड़ गए। फिर दिन भर सोचते रहे, हाय ऐसे नहीं बोला होता अच्छा रहता, वहां से बदुआएं मिली, फिर चित्र बन जाता है, चित्रगुप्त, मन के अंदर चित्र बन जाता है, वही सीन बार बार रिपीट होता है, रिपीट होता है। उसने ऐसे नहीं कहा होता था अच्छा होता है, मैंने ऐसे नहीं बोला था, उसने ये क्यों बोला है। ये जो रिपीट होता है यही विघ्न है। किस चीज़ का विघ्न? परमात्मा से हमारा जो लिंक है वो टूट जाता है। दिन भर हम उस बंधन में फंस जाते हैं उस आत्मा के साथ में। तो ये कर्मों का बंधन है, इसको पहचानिएगा। तो बाबा कहते हैं प्राप्त करने वाले सदा शक्ति संपन्न भवा। क्या शक्ति यूज करनी है? ताकि हम इन विघ्नों से बचे रहें, हम ऐसे कर्म ना कर, कर दें जिस कारण से दिन भर उनकी याद आए, दिन भर वो सोच चलती रहे। तो विस्तार में चले, किसी भी प्रकार के विघ्नों से, कमजोरियों से, किसकी भी अपनी कमजोरियों से या पुराने संस्कारों से मुक्ति चाहते हो, पुरानी आदत से मुक्ति चाहते हो, तो परमात्मा कहते हैं तो शक्ति धारण करी करो, अर्थात अलंकारी रूप होकर रहो। अलंकार क्या होते हैं? जैसे जेवर हो गए, शरीर के अलंकार जेवर हो गए, आपने मंगलसूत्र पहना हुआ है, आपने टीका लगा के रखा हुआ है, आपने लिपस्टिक लगा के रखी हुई है, फाउंडेशन लगा के रखा हुआ है, तो ये सब कुछ अलंकार हो गए शरीर के लिए, आभूषण हो गए सारे अलंकार। लेकिन आत्मा के आभूषण क्या है? जो गुण है। अवगुण की जगह गुण, नम्रता होगी, धैर्यता होगी, पवित्रता होगी, सादगी होगी, सहनशीलता हो गई, ये सारे क्या हो गए? ये आत्मा के अलंकार हो गए। इनको धारण करो।
तो जो अलंकारों से सदा सजे सजाए रहते हैं, वे भविष्य में विष्णुवंशी बनते हैं। अब विष्णुवंशी क्या है यहाँ पर? विष्णु को दिखाते हैं चार हाथ। चार हाथ मतलब दो लक्ष्मी के, दो नारायण के। कहने का अर्थ सिंपल है, दो पुरुष के और दो स्त्री के मतलब कि बराबर हों। तो आज अगर स्त्रियाँ चाहती हैं कि वो पुरुष के बराबर बने या पुरुष चाहते हैं स्त्री उनके बराबर बने, ये कोई बात नहीं हुई। हैं ही बराबर, दोनों हैं बराबर, तभी तो उसका एक सिंबल बना हुआ है विष्णु। विष्णु के तभी चार हाथ दिखाते हैं, दो स्त्री के, दो पुरुष के, कि मेन और वुमेन, स्त्री पुरुष बराबर है। लेकिन किस चीज़ में बराबरी? धन कमाने में बराबरी नहीं, खूबसूरती में बराबरी नहीं, मेरे पास प्रॉपर्टी कितनी है, पुरुष के पास प्रॉपर्टी तो मैं भी कमा सकती हूँ, वो बराबरी नहीं। गुणों की बराबरी, अलंकारों की बराबरी, तहजीब की बराबरी, बातचीत करने के तरीके की बराबरी, परमात्मा की नज़र में, एक दूसरे की नज़र में नहीं, औरों की नज़र में नहीं। परमात्मा कहते हैं कि स्त्री पुरुष बराबर तब हो सकते हैं, दुनियावी चीज़ों से नहीं, लेकिन तब बराबर हो सकते हैं जब उनके अंदर गुण हो, शक्तियाँ हों, उनके अंदर कैरेक्टर अच्छा हो, वो बराबरी चाहते हैं परमात्मा। तो बाबा कहते हैं जो अलंकारों से सदा सजे सजाए रहते हैं वह भविष्य में विष्णुवंशी, आप समझ गए होंगे, बनते हैं। लेकिन अभी वैष्णव बनते हैं। वैष्णव मतलब कि बिल्कुल प्योर थिंकिंग। सिर्फ वैष्णव का मतलब ये नहीं कि आप वैष्णव रेस्टोरेंट में जाकर के नॉन वेज खाना छोड़ करके वेजिटेरियन खाना खाएं तो आप वैष्णव बन गए, नहीं। वैष्णव मतलब बिल्कुल प्योर सोच, सिर्फ ब्रह्मचर्य नहीं, प्योर सोच जिनकी होती है वो वैष्णव होते हैं। उन्हें कोई भी तमोगुणी संकल्प, तमोगुणी मतलब कि अपवित्र संकल्प, किसी के बारे में और अपने बारे में भी, वह संस्कार टच नहीं कर सकता। टच करना मतलब फिजिकल टच नहीं, मन में टच, थॉट्स नहीं आ सकते उनके मन के अंदर। वे पुरानी दुनिया अथवा दुनिया की कोई भी वस्तु और व्यक्तियों से सहज ही किनारा कर लेते हैं। कोई अगर आकर्षण करने वाली चीज़ हो, वस्तु हो, जो ललचारी हो आपको, या कोई व्यक्ति हो, उसकी खूबसूरती हो, उसका धन दौलत हो, आपको खींच रहा हो, उससे भी वो किनारा कर लेते हैं। बिकॉज उनके अंदर लोभ के संकल्प नहीं होते हैं, काम वासना के संकल्प नहीं होते हैं, अहंकार की ईर्ष्या घृणा के संकल्प नहीं होते उनके अंदर, इसलिए अपने आप को किनारा कर लेते हैं। वो हो गए वैष्णव। तो बाबा कहते हैं कर लेते हैं उन्हें कारण या अकारणे, मतलब कोई कारण के कारण या बिना किसी रीजन के कारण, बिना किसी कारण के कारण भी कोई टच नहीं कर सकता। मतलब टच अपनी बातों से, अपने संकल्पों से प्रभावित नहीं कर सकता। उसने तुम्हें को ऐसे कहा कि मेरे बारे में उस व्यक्ति ने ऐसे कहा, उनको वो चीज़ दिन भर सता नहीं सकती। उसने आपके बारे में ऐसे कहा, आपको पता है, अरे ऐसे कैसे कह दिया उसने मेरे बारे में, उसने मेरे साथ ऐसे कैसे कर दिया, ये चीज़ें उनको सता नहीं सकती दिन भर। तो वो हो गए वैष्णव, उनको टच नहीं करते। क्यों? वो शक्तियाँ यूज़ करते हैं, गुणों को यूज़ करते हैं, सहन शक्ति को यूज़ करते हैं। अब वो शक्तियाँ क्या हैं, वो गुण क्या हैं, उनको गहराई से अपने अंदर कैसे डालें। सिर्फ सुनना नहीं, मधुरता, धैर्यता, सहनशीलता सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन उनको धारण कैसे करना है और इस कलयुग में रहते हुए कैसे धारण कर सकते हैं। किसी ने कुछ बोल दिया आपको, गाली कर दिया आपको, आपको चिल्ला के बोल दिया, आप कैसे सहन कर पाए, उसमें आपका क्या फायदा है। ये सब कुछ सिखाया जाता है ब्रह्मा कुमारी इसमें डिटेल्स में। एक साइंटिस्ट बन जाएंगे आप इन गुणों के, एक साइंटिस्ट बन जाएंगे आप स्पिरिचुअलिटी के।
तो वो भी फ्री में। आप आ सकते हैं ईश्वरीय विश्वविद्यालय में स्पिरिचुअलिटी के ब्रह्मा कुमारी में और सीख सकते हैं सारी चीज़ें। आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें और हाँ कमेंट हो तो ज़रूर दीजिएगा नीचे कमेंट और आप सुखी रहें। ओम शांति।